हेलो फ्रेंड्स, मैं कुसुम JSrhomemaderecipe में आप सबका स्वागत। और आज जो रेसिपी मैं आपसे शेयर कर रही हूँ ना, आप उसे देखते तुरंत बना लोगे। इतनी इतनी इजी रेसिपी है और इतनी ही टेस्टी बनी थी और आपको मैं क्या बताऊँ, इतनी यूजफुल रेसिपी है। तो आपके घर में अगर बहुत सारे प्रसाद बच गए हैं या फिर शादी ब्याह के लड्डू बच गए हो तो इस रेसिपी को ज़रूर से देखना। यहाँ पर मेरे पास देखिए इतने सारे प्रसाद बच गए थे, किशमिश, नारियल और मखाने थे, लड्डू थे और चूरमा था। और ये जो मेन चीज़ क्या बच गई थी, श्याम बाबा के जो अपन फूल चढ़ाते हैं, तो कई लोग तो वहाँ पर बाबा को दिखाकर घर ले आते हैं और कई लोग क्या करते हैं वो बाबा के ऐसे फेंक कर आ जाते हैं, तो वो बिल्कुल भी ना करिए। आपको पर, पता है ये प्रसाद ही होता है बाबा का, तो ये सब घर वालों को आपको बांट कर खाना चाहिए। और ये लड्डू देखिए कितने टाइट हो रहे थे, ये देखिए बहुत ज़्यादा टाइट हो रहे थे, तो किसी जानवर को भी डालोगे तो वो भी नहीं खाएगा। और फ्रेंड्स आपको पता है ऐसे प्रसाद कई कई दिन के हो जाते हैं तो किसी को दे भी नहीं सकते। तो फ्रेंड्स इन फ्लावर को आप बिल्कुल भी बिल्कुल भी ना फेंके, या फिर आप कई लोग क्या करते हैं तो गमले वगैरह में डाल देते हो, तो ये भी ना करें। आपको पता है गुलाब के फूल को अपन कैसे भी खा सकते हैं, खीर में, चूरमे में और मतलब मीठी चीज़ में किसी में भी डाल सकते हो। तो ये एक प्रसाद है और सब भगवान का बहुत ही खास प्रसाद है, तो सारे अपने घर के मेम्बर हैं उनको ज़रूर से खिलाइए। और अच्छे से मैंने वॉश कर लिया था थोड़ा सा, और जो बचा हुआ पानी था कोई गमले में डाल दीजिए। फिर यहाँ पर लड्डू को थोड़ा सा मैं मतलब तोड़ रही हूँ कि मिक्सी जार में डालकर सीधा ही ग्राइंड करेंगे ना तो मिक्सी जार का जार टूटने का डर रहेगा। तो ये सारे प्रसाद मिक्सी जार में डालेंगे और ग्राइंड करना एकदम से बहुत ज़्यादा बारीक, ये देखिए इस तरीके का, इस तरीके से ग्राइंड करना, सारा ऐसे ही ग्राइंड कर लेते हैं। तो जितना भी प्रसाद आपके पास बचा हुआ है ना तो आप ज़रूर से बना कर देखिए। और ये रेसिपी इतनी इजी है और इतनी टेस्टी, कोई किसी को आप अगर खिलाओगे तो उसको पता भी नहीं चलेगा कि आपने ऐसे बनाई है। फिर मैंने एक मिक्सी जार में ही चार चम्मच मिल्क पाउडर और चार इलायची डाली थी और आठ दस मैंने यहाँ पर काजू ऐड की है। तो आपने देखा मखाने कुछ ज़्यादा थे तो मैं ये देख रही हूँ कहीं मीठा ना हो जाए ज़्यादा, इसके बैलेंस के लिए मैंने थोड़े काजू ज़्यादा लिए और टेस्ट के लिए भी डाला है। तो इसे अच्छे से ग्राइंड कर लिया था। दोनों पाउडरों को अच्छी तरीके से मिक्स कर लेंगे। और फिर देखिए यहाँ पर जो फूल थे ना एकदम ड्राई हो गए थे, देखिए कितने अच्छे से। तो इनको एक साथ तो बिल्कुल भी नहीं डाले, थोड़े से मैं इस पाउडर में मिला दूंगी। तीनों चीज़ों को अच्छी तरीके से मिक्स कर लेंगे इस तरीके से। देखिए बहुत ही इजी रेसिपी, आप ट्राई करके देखना और कितनी टेस्टी बनती है, फिर मुझे कमेंट में बताना। फिर एक पैन को मैंने गैस पे रखा और रात का बचा हुआ मेरे पास दूध था, लगभग डेढ़ गिलास था ये, और फुल क्रीम था और जो मलाई मलाई बची हुई थी वो भी थी इसके अंदर, तो वो डाल दिया। और दूध थोड़ा सा मैंने ज़्यादा डाला है, आप यहाँ पर एक गिलास दूध भी ले सकते हो। आपको मैंने अभी बताया ना कि थोड़ा सा मीठा ज़्यादा था तो कहीं ज़्यादा मीठा ना हो जाए, उसका बैलेंस ठीक करने के लिए मैंने थोड़ा सा दूध ज़्यादा लिया। तो यहाँ पर आपको मीठा नहीं लेना, घी नहीं लेना, कुछ भी नहीं लेना, बस इस तरीके से चलाते चलाते इसे पकाना है। <clears throat> तो देखिए फ्रेंड्स, बहुत जल्द ये गाढ़ा हो जाता है और आप एक बार इस तरीके से बना कर देखना। देखिए कितना गाढ़ा होने लगा है, ये देखिए, और एकदम पेन छोड़ने लगेगा ये। तो देखिए अब जो चूरमा मैंने अब डाला है, क्योंकि धीरे धीरे ही डालना है, अगर एक साथ अगर डाल दोगे तो लम्स बहुत जल्दी इसमें पड़ जाएंगे, इसलिए थोड़ा थोड़ा चूरमा इसमें डालकर अच्छे से मिक्स कर लो। फिर थोड़ा सा अगर कलर डालना चाहो तो डाल सकते हो, फूड कलर, नहीं आप इसे अवॉइड कर सकते हो। और यहाँ पर आप इम्यूनिटी पावर के लिए हल्दी भी डाल सकते हो। तो अच्छे तरीके से मिक्स करने के बाद में ये देख लो कि ये पेन छोड़ने लगा या नहीं चढ़ छोड़ने लगा है। और यहाँ पर मैंने थोड़े से फूल और डाल दिए इसके अंदर, अच्छे तरीके से मिक्स कर लिया और एकदम पेन छोड़ने लगा है। देखिए तो बस फ्लेम को ऑफ किया और एक बाउल में इसे निकाल लेते हैं, क्योंकि इसे ठंडा करना है। तो ये देखिए मैंने सारा निकाल लिया है और इसे ठंडा होने के लिए रख देते हैं। और आपको लगे कि क्या पता ये सेट हो या ना हो तो आप चेक भी कर सकते हो थोड़ा सा लेकर। ये देखिए एकदम डोसा बन जाएगा, ये देखिए, है ना। तो बस अब इसे मैं छू रही हूँ कि मतलब ये इतना गर्म नहीं है, तो बस थोड़ा सा हाथों में मैंने तेल या फिर घी लगा सकते हो। और बस थोड़ा थोड़ा सा लेकर आप शेप अपनी मर्जी से कैसे भी कैसे भी आप इस शेप में बना सकते हो। मेरे पास एक सिलिकॉन था तो उसमें मैंने डालकर और एक स्टार की इसमें शेप दी है। देखिए कितनी प्यारी है, ये देखिए बहुत ही सुंदर लगेगी। ये देखिए हल्के हल्के इसमें फ्लावर भी नज़र आ रहे हैं ना। तो देखिए मैंने सारे बना के रेडी कर लिए और कितने सुंदर लग रहे हैं ना। और हाँ फ्रेंड्स, इससे पहले भी मैंने दो रेसिपी शेयर कर रखी है, बचे हुए बूंदी के लड्डू और बूंदी, इनकी दो क्यों तीन चार रेसिपी शेयर कर रखी है, उनके लिंक भी मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूँगी, आप क्लिक कर कर ज़रूर से देखना। बहुत बहुत ज़्यादा आपने उस रेसिपी को प्यार भी दिया है उन तीनों चारों रेसिपियों को, और बहुत ज़्यादा आपको पसंद भी आ रही है। तो ये रेसिपी भी आपको बहुत ज़्यादा पसंद आएगी, आप ट्राई करके देखना। तो देखिए मैंने थोड़े बचे हुए फ्लावर थे वो ऊपर से लगा दिए थे और थोड़ी सी मीठी सौंफ लगा दी थी, ताकि आप कोई बच्चों को भी दो तो उन्हें और भी ज़्यादा पसंद आए। तो।